वेलकम टू नेक्स एक्जाम आज है 30 अगस्त 2022 और 30 अगस्त 2022 से करेंट अफेस के जितने भी इंपोर्टेंट कुछिन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिसक्स करेंगे और हर कुछिन से रेलेटेड इंपोर्टेंट प्रेक्ट वी मैं आपको बताऊंगा तो आप पूरा वीडियो वह ध्यान से देखिए लाश्ट अम मैं आप से कुछिन भी पूछूँगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स हों बताना है आज की इस वीडियो की पीडियो के डिसक्स में से डाउनलोड कर सकते हैं पीडियो आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप से भी डाउनलोड कर सकते हैं टेलिग्राम ग्रूप पर आपको सारी पीडियो एक साथ मिल जाएंगी और टेलिग्राम ग्रूप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिसक्स में दे दिया है तो आप उस link पर click करके telegram group join कर सकते हैं तो चलिए start करते हैं पहला question है हाली में राष्टी खेल दिवस का मनाये गया है तो अभी 29 अगस्त को राष्टी खेल दिवस मनाये गया तो उस question का बे options है यह actual में major ध्यान चन जी का जन दिन होता है 29 अगस्त को 29 अगस्त 1905 को और इनी के जन दिन को राष्टी खेल दिवस के रूप में मनाये जाता है अब यह important day वाला question है तो अभी 1 अगस्त को Muslim मैला अधिकार दिवस मनाये गया क्यों मनाये गया क्योंकि 1 अगस्त को ही triple तलाक बिलाया था इसलिए 1 अगस्त को Muslim मैला अधिकार दिवस मनाये जाता है 1 अगस्त को ही world lung cancer day मनाये जाता है 2 अगस्त को पिंगली बैंकया की 146 में जैनती मनाये गयी इन्होंने भारती रास्टी धोज का प्रारंबिक डिजाइन तेयार किया था और इस बार इनकी जैनती पर एक इसमारक डाक टिकेट जारी किया गया है 5 अगस्त को अंतरास्टी ट्रैफिक लाइट दिवस मनाये जाता है 6 अगस्त को हिरोसिमा दिवस मनाये जाता है 7 अगस्त को रास्टी हत्गरगा दिवस और रास्टी वाला फैंक दिवस मनाये जाता है आठ अगस्त को भारत चूड़ो आंदूलन दिवस मनाया गया नौ अगस्त को बेश्चो आदिवासी दिवस और नागासाकी दिवस मनाया गया ये दो डे एक साथ आप याद रखिए चै अगस्त को हिरोसिमा दिवस और नौ अगस्त को नागासाकी दिवस हिरोसिमा और नागा साकी ये जापान के दूस सहर हैं जिन पर अमेरिका ने एटम बम गिराया था चै अगस्त को हिरोसिमा पर गिराया इसलिए चै अगस्त को हिरोसिमा दिबस मनाया जाता है और 9 अगस्त को नागा साकी पर गिराया, इसलिए 9 अगस्त को नागा साकी दिवस मनाया जाता है 10 अगस्त को बिसु जैब इधन दिवस मनाया गया और वर्ल्ड लाइन डे भी 10 अगस्त को मनाया गया 12 अगस्त को अंतरास्टी युवा दिवस, ये इंपोर्टेंट है इंडिया में प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992 में सुरू हुआ और प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में सुरू हुआ अच्छा 12 गस्त को ही 200 संस्कृत दिवस भी मनाया गया तेरे गस्त को 200 अंगदान दिवस मनाया गया चौदे गस्त को विभाजन BBC का इसमर्ट दिवस मनाया गया सूले गस्त को बेनिंग्टन बैटर डि मनाया गया सत्रे गस्त को पारसी नब बर्स मनाया गया पारिसी नब बर्स को नब रोज कहते हैं नब का मतलब होता है नया और रोज का मतलब होता है दिन तो पारिसी नब बर्स इस बार 17 अगस्त को मनाए गया है और एंडोनेसिय ही सुतंता दिवस ये भी 17 अगस्त को मनाए गया 21 अगस्त को 200 बरिष्ट नागरिक दिवस मनाए गया और आतंगवाद के पेड़ेतों का अंतरास्टी इस्मरट और स्रद्दांजली दिवस भी 21 अगस्त को मनाए गया 23 अगस्त को दास ब्यापार और उसके उन्मूलन के इस्मरट के लिए अंतरास्टी दिवस मनाए गया 24 अगस्त को बिस्टु गुजराती भासा दिवस मनाया गया 26 अगस्त को अंतरास्टी डॉक दिवस और महला समानता दिवस मनाया गया और अब 29 अगस्त को रास्टी खेल दिवस मनाया गया है 29 अगस्त को एक और इंपूर्टेंडे बनाया जाता है वो क्या है? परमाड परिक्षड के खिलाब अंतरास्ती दिवस भी 29 अगस्त को मना जाता है तो इस question से आपको इतनी जनकरी मिलती है अच्छा आज किस video का हम target रखते हैं 40,000 लाइक का तो अगर ये video आपको अच्छा लगता है, helpful लगता है तब आप इस video को like और share जरू किया करो और मैं आपको भी बोलता हूँ, daily morning mode कर सबसे पहले अपने लेक target fix करो चाहे छोटा साई target fix करो लेकिन daily morning mode कर सबसे पहले अपने लेक target fix करो और फिर अपना पूरा देन उस target को achieve करने में लगा दो आपकी life automatically अच्छी हो जाएगी next question है, हाली में यूरोपी footwall महा संग का सर्फ स्रेष्ट footwall किलाडी of the air 2022 पुरुषकार किस ने जीता है तो ये करीम बेंजेमा और एलेक्सिया पुटेलस ने जीता करीम बेंजेमा ये कहां के हैं तो करीम बेंजेमा हैं फ्रांस के और एलेक्सिया पुटेलस ये कहां की हैं ये इस्पेन की हैं इन दोनों नहीं ये सर्फ स्रेष्ट footwaller of the air का किताब जीता है तो इस question का C option सही है उप्रियोक्त दोनों आप image में देख लीजिए ये हैं करीम बेंजेमा और एलेक्सिया पुटेलस नेक्स कुशन है खाली में जूता और चमड़ा उत्पाद नीत दोजर बाईस लॉंच करने वाला भारत का पहला राजी कौन सा बना है तो जूता और चमड़ा उत्पाद नीत 2022 लॉंच करने वाला बारत का पहला राजी तमिलनाडू बना है तो इसको शिन का बे ओप्शन सही है जूते और चमडे के निर्यात को बड़ावा देने के लिए ये जूता और चमडा उत्पाद नेती तमिलनाडू ने लौच की है। जलवायू परवर्तन मिशन की स्तापना की है। इस्मार्ट सिटी फंड के उपयोग में तमिलनाडू टॉप पर रहा है। तमिलनाडू सरकार ने आईटी आई के अपग्रेड के लिए टाटा टेक्नोलोजी के साथ समझोता किया है। और तमिलनाडू के मुक्यमंत्री ने एन ग्शमार्ट सरके उपयुक्षिरा ये याद करने की टेक्निक होती है। एक चीज़ से आपके माइंड में एक चेंग मन जाती है। और बहुत आसानी से बहुत लंबे समय तक चीज़ें याद रहती हैं तो मेरी कोशिच यह रहती है कि चैन बने जिससे कि आपको यह चीज़ें आसानी से याद रहें तो जब बे कोई चीज़ आप याद करो उससे लिंक करके और दूसरी चीज़ें भी याद करो अचा, तमिलनाडू में अभी TX2 अवार्ड मिला था किसे मिला था? सत्य मंगलम टाइगर रिजर्व को तमिलनाडू में है सत्य मंगलम टाइगर रिजर्व इसे अभी TX2 अवार्ड मिला था ने क्यूशन है, हाली में Formula 1 Belgium Grand Prix किसने जीती है? तो अभी Max Verstappen ने Formula 1 Belgium Grand Prix जीती तो इसकुशन का से ओप्सन सही है ये है Max Verstappen, ये Red Bull कंपनी के ड्रैवर है और अभी इन्होंने Formula 1 Belgium Grand Prix जीती है अच्छा, अभी Sebastian Battle ने Formula 1 से सन्यास की गोशना की थी 2022 French Grand Prix का किताब Max Verstappen ने जीता British Formula 1 Grand Prix Carlos Sange ने जीती और 2022 Monaco Grand Prix Sergio Perez ने जीती अच्छा, एनिमिया रोमंगना Grand Prix ये Max Verstappen ने जीती थी तो Formula 1 से रिलेटिट इतने कुशन अभी आप जाद रखी Next कुशन है, हाली में केसे सेवी के पूड कालिक सदस की रूप में चुना गया तो अभी अनन्त नारायंड गोपाल क्रशनन यानि की A.N. गोपाल क्रशनन को सेवी के पूड कालिक सदस की रूप में चुना गया तो इस कुशन का B.O. अप इमेज में दिख लीजिए ये हैं अनन्त नारायंड गोपाल क्रशनन अप सेवी यानि की Security and Exchange Board of India इसकी स्थापना का हुई थी तो सेवी की स्थापना हुई थी 1992 में इसका Headquarter कहां पे है मुंबई में और इसके प्रजैन टेम पे Chairperson कौन है मादवी पूरी बुच कौन है मादवी पूरी बुच नेकुशन है हाली में ग्रह मंतरी अमित सान ने कहां रास्टी फोरेंसिक बिग्यान विस्विद्याले के पहले दीच्छन समारों में भाग लिया है तो रास्टी फोरेंसिक बिग्यान विस्विद्याले ये गांधी नगर में है और अभी इसका पहला दीच्छन समारों मनाया गया इसमें ग्रह मंत्री अमित सा ने पार्टिसपेट किया है तो इसकुषिन का A option सही है next question है हाली में अंतराश्टी क्रिकेट में सबसे सफल तेज गेंदवाज कौन बने है तो अभी James Anderson अंतराश्टी क्रिकेट में सबसे सफल तेज गेंदवाज बने तो इसकुशिन का से ओप्सन सही है ये हैं जेम्स एंडर्सन ये इंग्लेंड की तेज गेंदबाज है और अभी इन्होंने टूटल 950 विकेट ले लिये हैं ऐसा करके इन्होंने औस्टिलिया की ग्लेन मेग्गरा का रिकॉर्ड तोड दिया है ग्लेन मेग्गरा ने 949 हैं हाली में भारत और अमेरिका की बीच सेयुक्त अभ्यास बज्य प्रहार कहां समपन हुआ है तो एंडिया और अमेरिका की बीच की डिफेंस एक्साइज है बज्य प्रहार ये अभी हिमाचल प्रदेश की बखलोह में समपन हुई है तो इसकुशिन का बै-option सही है ये ब पाइगर ट्रम्प बज्जर प्रहार और युद्दव्यास ये इंडिया और अमेरिका की वीज़ की इंपोर्टेंट डिफेंस एक्साइज है नए कुशन है हाली में भारती ओलंपिक संग के अंतरिम अध्यक्ष की रूप में किसने पदभार समाला है तो अभी आदिल सुमरे वाला ने इंडियन ओलंपिक असूसियेशन के अंतरिम अध्यक्ष की रूप में पदभार समाला तो इस कुशन का ए ओप्सन सही है इंडियन ओलंपिक असूसियेशन इसकी स्थापना कभ हुई थी 1927 में इसका हेड़क्वाटर कहां पे है न्यू डेली में और अब इसकी अ केड़िट बिस्सू चेंपियनसिप में कौन सा पदक जीता है तो लिन्थोई चनमबम इन्होंने अभी केड़िट बिस्सू चेंपियनसिप में स्वर्ड पदक जीता तो इसकुशन का बे ओप्सन सही है आप इमेज में देख लीजिए ये हैं लिन्थोई चनमबम इन्हों अभी केड़िट बेसु चेंपियंशिप महिलाओं के 57 किलोग्रम भारग बर्ग में गोल्ड मेडल जीता है इनका नाम आपयात कर लेजी ये पहली बार है जब किसी भी भार बर्ग में जूडो में बारती एथलेट ने गोल्ड मेडल जीता है ने कुशन है हाली में किस राजी के बाद दूसरा railway station मिला है तो अभी नागा लेंड को 100 साल से भी जाद समय के बाद दूसरा railway station मिला है तो इस कुशन का से options है नागा लेंड के धनसारी सोखवी railway line के साथ नागा लेंड को एक नया railway station मिल गया है नागा लेंड को पहला railway station देमापूर मिला था और कब मिला था 1903 में और अब क्या चल दा है 2022 तो लगबग 100 से भी जादा समय हो गया है 100 साल से भी जादा समय हो गया है और 100 साल से जादा समय के बाद दूसरा wil administration नाखालेंड को मिला है अब नाखालेंड तो यह है map में नाखालेंड नाखालेंड की capital क्या है Kohima नागालेंड की चीपनिश्टर कौन है नैफ्यू रियो और नागालेंड की गवर्नर कौन है जगदीज मुखी नैख्यू शेन है हाली में टेटवंटी में सबसे ज़्यादा रन वनाने वाले भारती खिलाडी कौन बने है तो अभी रोहित सर्मा T20 में सबसे ज़्यादा रन वनाने वाले भारती खिलाडी बने है कुशिन का बे options है अभी तक T20 में सबसे ज़्यादा रन न्यूजिलेंड की मार्टिन गुप्टेल के थे और कितने थे 3497 अब रोहित सर्मा ने 3499 रनवना कर इनका record तोड़ दिया है तो अब T20 में सबसे ज़्यादा रनवनाने वाले भारती के लाड़ी बन गए हैं रोहित सर्मा अच्छा कल भी मैंने आपको किरकेट से related एक कुशिन बताया था बिराड कोली तेनो फॉर्मेट में 100-100 मैच केलने वाले एकलोते खिलाडी बने हैं बिराड कोली नए कुशिन है हाली में केस देश ने दो रेलबे परियोजनाओं के लिए बारत के साथ एक अनुबंध पर हस्ताक्चर किये हैं तो अभी बांगला देश ने दो रेलबे परियोजनाओं के लिए बारत के साथ एक अनुबंध पर हस्ताक्चर किये हैं तो इस कुशिन का ए options आई है पहली railway परयोजना खुलना दर्शन के बीच एक नई broad gauge line होगी और दूसरी पारवतिपूर और कौनिया के बीच जो meter gauge line थी वो अब double gauge में convert हो जाएगी अच्छा railway में दो gauge होते हैं एक meter gauge और एक broad gauge जो meter gauge होता है आपने देखा होगा पहले जो railway की पट्रियां होती थी उनके बीच की दूरी कम होती थी वो meter gauge हुआ करती थी और meter gauge में पट्रियों के बीच की दूरी एक meter होती है और जो broad gauge होता है broad gauge इसमें पट्रियों के बीच की दूरी 1.6 मीटर होती है यह भी कुश्चिन पूछा जाता है याद रखिए मेंटर गेज और ब्रॉड गेज अच्छा बंगलादेश की बात है तो इंडिया और बंगलादेश की बीच टेन इंपोरेंटेंड्स आल ही है एक है मिताली एक्सप्रेस दूसरी है मैतरी एक्सप्रेस और तीसरी है बंगन checking यह इंडिया और बंगलादेश की बीच टेन एक्सप्रेस टेन अभी चल रही है झुक हाली में Tata Power Delhi Distribution Limited ने किसके साथ समझाता किया है तो Tata Power Delhi Distribution Limited इसने अभी Block Noughts के साथ समझाता किया तो इसकूशिन का B option सही है बिजली बित्रड के छेतर में योग और प्रसिच मानस बल को तयार करने के लिए Tata Power Delhi Distribution Limited ने Block Noughts के साथ समझाता किया है Next Question है आली में नेतियायोग ने कहां 500 Attral Tinkering Lab इस्तापित करने की गोश्णा की है तो अभी नेतियायोग ने जम्मू कस्मीर में 500 Attral Tinkering Lab इस्तापित करने की गोश्णा की तो इस Question का 6 Options है यह 500 Attral Tinkering Lab 50-50 की पार्टनस से पर स्तापित की जाएंगी यानि कि 50% अमाउंट नेतियायोग देगा और 50% अमाउंट जम्मू कस्मीर देगा तो 500 Attral Tinkering Lab यह अब जम्मू कस्मीर में स्तापित की जाएंगी अब नेतियायोग नेतियायोग की स्तापना कब हुई एक जन्वरी 2015 को इसका Headquarter कहां पे है नियू दहली में इसके अध्यक्ष कोन है भारत के प्रदानमंत्री यानिकी नरेद मोदी जी उपाद्यश कोन है नेतियायोग के प्रजेन टैम पे उपाद्यश है सुमन बेरी और के प्रजेन टैम पे CEO कौन है परमेशवरन आईयर कौन है परमेशवरन आईयर अच्छा जes जम्हू कस्मी समीर के प्रजेन टैम पेई ल्यूटिनेट गवर्नर कौन है मनूदसिन्ना अब लास्ट वीडियो के ils का कुश्यन का आंसर लास्ट वीडियो में आपसे professor की पंद्रेमा एसिया कप क्रिकेट टूनामेंट कहा शुरू हुआ है। तो UAE के दुबई में अभी पंद्रेमा एसिया कप क्रिकेट टूनामेंट शुरू हुआ। यानि कि इस Question का A-Options अई था और लगबख सभी इस्ट्रेणेस कांसर सही दिया। इस्ट्रेणेस के बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा। Question के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो। क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं बूलते। अब आपके लिए आज का Question, आपके लिए आज का Question है। हाली में मारवत उत्सप कहां मनाये गया है। चार option दिये गए हैं इनमें से आपको अपना answer बताना है। और इसके अलाबा हम अमारे Facebook page पर previous question daily post करते हैं। तो आप Facebook पर next exam सर्च करके अमारा Facebook पर join कर सकते हैं। क्योंकि previous year question आपको बहुत help करते हैं। अगर आपको किसी question में कोई doubt होता है। या आपको अपने career से related भी कोई भी problem है। तो आप Instagram पर indreshrc Instagram पर indreshrc सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। और कोई भी doubt, कोई भी confusion, without any agitation, discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज किस वीडियो का आप target जरू याद रखना। आज किस वीडियो का target है 40 यह like का। तो अगर यह video आपको अच्छा लगा है, helpful लगा है, तब आप इस video को like और share जरू किया करो। और आपके पास जो भी study related WhatsApp और Facebook ग्रूप हैं, उनमें आप इस video को share जरू कर दिया करो। तो यह था आज का मारा current of face का video, आपको यह video कैसा लगा। प्लेज कमेंट बॉक्स में जरू बताना। और अगर अभी तक भी आपने मारे इस channel को subscribe नहीं किया है, तो इसे आप subscribe जरू कर लेजिए। आपको इस channel से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब यह आप से subscribe करेंगे तो बरावर में एक bell icon बनके आएगा, आप उस bell icon पर जरू किलिक कर लेए। जिससे कि आपको daily morning में current affairs की वीडियो मिलती रहे। नेक्स्ट एक्जाम और बेज पर दियो। टैंक्स पर वाचिंग।